हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास खरे और एक बार फिर से मैं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Mathematical Journey पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर हम कंप्लीट करने वाले हैं revision test paper 2020-2021 Physics भौतिक शास्त्र। इस पूरे वीडियो में मैंने भौतिक शास्त्र का पूरा सॉल्यूशन लिख दिया है, तो पूरे सॉल्यूशन को देखिए आप और अच्छे से अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कीजिए। सारे क्वेश्चन एकदम परफेक्ट करेक्ट है, सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से मैंने चेक किया है, तो सारे आंसर भी बहुत अच्छे से कंप्लीट किए हैं मैंने। इसके पहले वाले वीडियो में हमारा एक क्वेश्चन गलत हुआ था, तो उसका, उसके लिए मैंने एक नया वीडियो बना दिया था, तो उसको भी आप चेक कीजिएगा। यहाँ पर फिजिक्स का पेपर पूरा करेक्ट एक्यूरेट सही सही पूरा का पूरा है, तो इसको आप देखकर अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट कीजिए। फटाफट से बनाऊंगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और स्क्रीनशॉट को अलग से लेकर लिख लीजिएगा अपने पेपर में, कॉपी में, जो ओपन बुक सिस्टम से गवर्नमेंट एग्जाम ले रही है। तो यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्टिव फर्स्ट क्वेश्चन में न्यूनतम आवेश है एक माइक्रोकुलाम, धातु का परावैद्युतांक होता है अनंत। ऑब्जेक्टिव का सा नंबर का है, एक गोलीय चालक की धारिता का व्यंजक जो है उसका सूत्र जो है C equal four pi epsilon naught R, विद्युत धारिता का एसआई मात्रक फैराड होता है। ई वाला जो है एक तार को खींचकर उसकी लंबाई दोगुनी करने पर उसका प्रतिरोध हो जाएगा चार गुना। रिक्त स्थान की पूर्ति देखिए, फर्स्ट वाला मीटर सेतु व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसका आंसर हमको मिला नहीं है, जैसे इसका आंसर मिलेगा तो मैं एक नए वीडियो के माध्यम से इसका मैं कंप्लीट कर दूंगा। सा वाला जो हमारा ब्लैंक है, ध्रुव प्राबल्य का एसआई मात्रक एम्पियर इंटू मीटर। दोस्तों आई होप आपके पास क्वेश्चन पेपर होगा तो क्वेश्चन पेपर को सामने रखिए और इस वीडियो के माध्यम से सारी चीज़ें कंप्लीट कीजिए। तो पूरे ऑब्जेक्टिव है, question number first, question number second. Question number second का द वाला देखिए, तीन माइक्रो फैराड, तीन म्यू एफ धारिता के तीन संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, तुल्य धारिता उसकी एक होगी। एक फैराड बराबर होता है nine into ten to the power eleven स्थैत फैराड। यहाँ पर सही जोड़ी, इसको एक बार चेक कीजिएगा आप, मैंने बहुत अच्छे से चेक कर ली है, लेकिन फिर भी एक बार आप चेक कीजिएगा। विद्युत ऊर्जा होती है आई स्क्वायर आर टी, आंतरिक प्रतिरोध होता है उसका एसआई मात्रक जो होता है ओम होता है, विद्युत वाहक बल वोल्ट किलोवाट ऊर्जा का मात्रक है, विद्युत सामर्थ्य होता है पी इक्वल वी आई। एक वाक्य में उत्तर, एक शब्द में उत्तर। यहाँ पर आप देखिए पूरे मैंने अच्छे से लिख दिए। पहला, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है, तो एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है, यहाँ पर पूरा लिखना पड़ेगा। स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है। आवेश के क्वांटमीकरण से आप क्या समझते हैं, तो प्रकृति में आवेश सदैव एक निश्चित न्यूनतम मान का पूर्ण गुणज होता है, इसे आवेश की क्वांटम प्रकृति अथवा आवेश का क्वांटमीकरण कहते हैं, क्वांटीकरण कहते हैं। इसके बाद पृथ्वी का विभव कितना होता है, तो पृथ्वी के विभव को शून्य माना गया है। किरचॉफ का प्रथम नियम किस पर आधारित है, इसको धारा नियम बोलते हैं और आवेश संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन का हमने फ़र्स्ट वाला सॉल्व किया है, इसको लिख लिया है यहाँ पर हमने। फिफ्थ क्वेश्चन का फ़र्स्ट अनुगमन वेग से क्या तात्पर्य, डायरेक्ट डेफिनेशन पूछिए तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते और अपने अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड सिक्स्थ वाला, यहाँ पर सिक्स्थ वाला भी लिखा हुआ है, सिक्स्थ वाला क्वेश्चन, विद्युत विभव कैसी राशि है, इसका एसआई मात्रक व विमीय सूत्र लिखिए। तो विद्युत विभव एक अदिश राशि है, एसआई मात्रक जूल प्रति कूलाम या वोल्ट, और इसका विमीय सूत्र मैंने नीचे लिख दिया है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका स्क्रीनशॉट लेकर लिख लीजिए या वीडियो को पॉज कीजिए और आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित कीजिए। तो ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की मैंने पूरी डेफिनेशन लिख दी है, इसको पूरा कंप्लीट कीजिएगा, ये बहुत अच्छी डेफिनेशन है, सफिशिएंट है इतना एग्जाम में लिखने के लिए। तो ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और इसकी पूरी डेफिनेशन नीचे तक लिख दी है मैंने, एक फॉर्मूला भी लिख दिया है। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा जो पेपर का क्वेश्चन है, पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत अच्छे से इसको डिफाइन किया है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इसके बाद इसका एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन में फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम, तो ये यहाँ पर मैंने लिख दिए है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम। तो इसको आप लिखिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, जैसा आपको उचित लगे, कुछ समझ में नहीं आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सारी चीज़ें आपके तक पहुंच जाए। ये फर्स्ट नियम फैराडे का और ये वाला इसका सेकंड नियम। तो ये था क्वेश्चन नंबर एट। ऊपर अभी हमने क्वेश्चन नंबर सेवन किया। इसके बाद अगला नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, नाइन्थ क्वेश्चन है सिद्ध कीजिए कि विद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय रेखा पर स्थित किसी बिंदु पर विभव शून्य होता है। तो ये नाइन्थ क्वेश्चन देखिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन, एग्जाम में पूछता है। इस बार भी प्रोजेक्ट में जो ओपन बुक सिस्टम है इसमें इसने पूछ लिया, बहुत अच्छे से डिफाइन किया। क्वेश्चन लिखिएगा और ये क्वेश्चन का आंसर है। अनुप्रस्थ अथवा निरक्षीय स्थिति में विद्युत द्विध्रुव के कारण विभव निकालना है तो विद्युत विभव शून्य होता है, हमको पूरा प्रूफ करना पड़ेगा। तो ये पूरा क्वेश्चन आप लिखिएगा और नीचे से विद्युत विभव शून्य बताना है, इसके लिए इसको लिखिएगा। तो ये क्वेश्चन, इसका सॉल्यूशन देखिए, डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ये वाला डायग्राम चैनल पर नीचे जाके देखिएगा। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए हमने निकाला है व्यंजक, उससे कुछ समझ में आ जाएगा। अगर आपको समझना है और बहुत अच्छे से समझना है तो एक बार कमेंट करके बताइए, मैं सारे वीडियो को बहुत अच्छे से क्लियर कर दूंगा। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको लिख लीजिए। क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन्थ वाला क्वेश्चन अभी और है, और यहाँ पर जाके विद्युत विभव शून्य हो जाता है। तो ये इसका लास्ट पूरा सॉल्यूशन आखिरी तक। तो ये क्वेश्चन था हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। इसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन।
क्वेश्चन नंबर टेन, किरचॉफ के नियम, पूरी डिटेल, पूरा डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छे से लिखा हुआ है, तो दोनों नियम आपको बहुत अच्छे से लिखना है। पूरा डिस्क्रिप्शन है इसमें किरचॉफ के दोनों नियमों का। तो ये कुछ किरचॉफ का पहला नियम और ये इसका पूरा सॉल्यूशन, complete solution, कुछ भी नहीं छूटा है इसमें, सब कुछ सिस्टमेटिक लिखा हुआ है। ये किरचॉफ का पहला नियम। डायरेक्ट आप डायरेक्ट डायग्राम बनाकर इतना भी लिख सकते हैं, लेकिन इसमें पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, इतना लिखकर डायग्राम भी लिख सकते, यहाँ से डायग्राम बना सकते हैं मतलब। और अगर आप लिखना चाहो तो पूरा डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हो यहाँ पर किरचॉफ के नियम का पूरा डिस्क्रिप्शन आखिरी तक। ये किरचॉफ का प्रथम नियम और ये किरचॉफ का द्वितीय नियम, कंप्लीट डेरिवेशन प्लस डायग्राम और सारी थ्योरी सब कुछ लिखा हुआ है, कंप्लीट पूरा। इसको भी आप यहाँ से लिखकर डायग्राम बना सकते हो, ये भी चलेगा, लेकिन इसमें पूरा कंप्लीट डिटेल लिखी हुई है जो आपको समझनी पड़ेगी, देखनी पड़ेगी। ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, बोर्ड एग्जाम में भी पूछता है, हर बार बोर्ड एग्जाम में पूछता है, इसलिए इसकी कंप्लीट डिटेल लिखवानी बहुत ज़रूरी होती है। तो ये इसकी कंप्लीट डिटेल यहाँ से और बचा हुआ ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन नंबर है हमारा टेंथ वाला, किरचॉफ के नियम। I hope दोस्तों इसको आप लिखोगे। इसके बाद हम देखेंगे इसका इलेवन क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, विभव मापी वोल्ट मीटर से श्रेष्ठ क्यों है समझाइए। तो इसका ये आंसर विभव मापी वोल्ट मीटर से श्रेष्ठ क्यों है, इसको आप लिखिए। और इसका और सॉल्यूशन थोड़ा बड़ा है, कंप्लीट डिटेल, कंप्लीट डिटेल लिखी हुई है हमने यहाँ पर, तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा complete detail. Question number eleven, सारे क्वेश्चन को यहाँ पर मैंने सिस्टमेटिक एक बार में दे दिया है। तो I hope दोस्तों अपने एग्जाम को बेहतर बनाएँ, क्योंकि इसके नंबर बोर्ड एग्जाम में जुड़ने के पूरे चांसेस है। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा इलेवन है और बचा हुआ है थोड़ा सा, तो ये क्वेश्चन नंबर इलेवन इसको कंप्लीट कीजिए। इसके बाद देखते हैं इसका question number twelve. Question number twelve, स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में अंतर। तो स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में यहाँ पर हमने अंतर लिख लिए है। स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण में अंतर, इसमें इसके तीन अंतर लिखे हुए, तो इसको भी आप कंप्लीट कीजिए। कोई डाउट हो तो एक बार कमेंट करके जरूर बताइए, वीडियो अच्छा लगे तो भी कमेंट करके जरूर बताइए, ताकि आगे भी हम वीडियो बना सके, आपको किसी प्रकार से कोई दिक्कत ना हो। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। इसके बाद हम देखेंगे इसका क्वेश्चन नंबर थर्टीन।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के लिए शक्ति के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। तो ये P A V equal V R M S into I R M S I R M S into cos phi. प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के शक्ति के लिए व्यंजक, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है। यहाँ से देन इसके बाद यहाँ से आप कंप्लीट करोगे। कंप्लीट डिटेल में हमने सॉल्व किया है और ये पूरा complete solution इसका यहाँ तक। तो ये क्वेश्चन है हमारा थर्टीन। इसके बाद इसका फोर्टीन क्वेश्चन देखेंगे। आई होप आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को पॉज करके आराम से लिख सकते हैं। इसका फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिया हुआ है पार्थिव चुंबकत्व के लिए, पार्थिव चुंबकत्व के लिए नमन कोण थीटा क्षैतिज घटक एस तथा ऊर्ध्वाधर घटक बी वी में संबंध स्थापित कीजिए। तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पर मैंने लिख दिया है। इसका सॉल्यूशन देखिए आप, ये डायग्राम और इसकी कंप्लीट डिटेल। क्वेश्चन में खाली हमसे वी एच और थीटा में संबंध पूछा था तो सिर्फ यहाँ तक लिखना है। वी एच और थीटा में संबंध पूछा था तो हमको सिर्फ यहाँ तक लिखना है। ये वी एच और थीटा में संबंध यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देन इसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ से डायग्राम और ये क्वेश्चन सिर्फ यहाँ तक लिखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारे पास, प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर लिखो। तो यहाँ पर सफिशिएंट मैंने बहुत सारे अंतर लिख दिए, इसमें से आप जितने लिख सकते हो पाँच, कम से कम, कम से कम पाँच। तो ये इसका क्वेश्चन पाँच अंतर यहाँ से आप बहुत अच्छे से लिख लीजिएगा। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ, पाँच अंतर आप यहाँ से लिख लीजिएगा ताकि सफिशिएंट हो जाए एग्जाम के क्वेश्चन के लिए। तो ये था क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्टीन। इसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर।
इसके बाद हम देखेंगे question number sixteen. Question number sixteen दिया हुआ है, वांडीग्राफ जनित्र की रचना एवं कार्यविधि समझाइए, इसके उपयोग बताइए। तो ये वांडीग्राफ, इसका डायग्राम एक बार में सिस्टमेटिक देखिए आप, इसका डायग्राम बनाइएगा। संरचना, ये डायग्राम हमारा वांडीग्राफ का। उसके बाद इसकी संरचना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कार्यविधि। थोड़ा बड़ा है मगर एग्ज़ाम में लिखना है और ओपन बुक से घर पर ही लिखना है तो थोड़ा बड़ा भी चलेगा। कार्यविधि और इसके उपयोग यहाँ पर एक बार फिर से मैं इसको और थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आप इसको अच्छे से लिख पाओ। ये इसके उपयोग। ये था क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। इसके बाद देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक ज्ञात कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत सिस्टमेटिक तरीके से हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसका सॉल्यूशन आप लिख सकते हैं यहाँ से। ये डायग्राम है। आगे से यहाँ से और ये लास्ट में complete solution यहाँ पर जाके एक बार फिर से देखिए। ये क्वेश्चन है हमारा, यहाँ से लिखना है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को पॉज करके आराम से लिखिए। यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके बाद बचता है हमारे पास इसका लास्ट क्वेश्चन, प्रत्यावर्ती एलसी परिपथ में निम्न का परिकलन कीजिए, परिणामी वोल्टेज, परिपथ की प्रतिबाधा, परिणामी वोल्टेज तथा धारा के मध्य कलांतर। तो इसका लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा। इसका ये लास्ट क्वेश्चन प्रत्यावर्ती धारा परिपथ जिसमें प्रतिरोध आर, प्रेरकत्व एल व धारिता सी तीनों लगे हो, तो इसका डायग्राम है, ये डायग्राम बनाना है। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, आखिरी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा बड़ा है।
तो ये क्वेश्चन इसका सॉल्यूशन पूरा कंप्लीट कीजिए। हर एक चीज़ को बहुत सिस्टमेटिक लिखा हुआ है, थोड़ा बड़ा ज़रूर है लेकिन हर चीज़ को एक एक चीज़ को क्लियर किया है यहाँ पर। थ्योरी थोड़ी ज़्यादा है, आप चाहो तो इसकी थ्योरी बीच में छोड़ सकते हो, लेकिन ये पूरा सॉल्यूशन, ये ग्राफ बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। complete solution यहाँ तक। इसके बाद और बचा हुआ है यहाँ से, तो इसको आप देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये यहाँ तक पूरा complete solution Physics का। I hope दोस्तों सब कुछ समझ में आएगा, सब कुछ परफेक्ट है, कुछ भी मिस्टेक नहीं है, सब कुछ परफेक्ट है इसके अंदर। बस डेरिवेशन हमारे थोड़े से बड़े हैं, सब चीज़ क्लियर है। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि सारे नोटिफिकेशन आपके तक आसानी से पहुंच जाए। Thank you friends.